इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पर लगातार विपक्ष का घमासान जारी है और लगातार वो सरकार पर हमला कर रही है और उस पर जवाब देने की जो मांग है वो यहाँ पर की जा रही है। और आज भी संसद परिसर के बाहर विपक्ष ने हंगामा किया है। तो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड को लेकर ये घमासान जारी है। विपक्ष लगातार हमलावर है और कांग्रेस नेताओं ने संसद परिसरों में हंगामा किया और सवाल उठाए। कल भी सदन में इलेक्ट्रॉल बॉन्ड को लेकर हंगामा हुआ था। विपक्षों के हंगामे के बाद केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल सामने आए। उन्होंने ये दावा किया कि इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के जारी होने के बाद से चुनाव तंत्र में काले धन का इस्तेमाल कम हुआ है और पारदर्शिता बढ़ी है। उन्होंने इसके लिए इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जारी होने के बाद और पहले के हालातों में अंतर का एक खाका भी पेश किया, लेकिन लगातार जो विपक्ष है वो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड को लेकर हमलावर है और दोनों ही सदनों में सरकार से जवाब मांग रहा है और इसी को लेकर कांग्रेस नेताओं ने संसद परिसर में हंगामा किया और जवाब मांगा। तो इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर घमासान जारी है, विपक्ष सवाल खड़े कर रहा है। हालाँकि सरकार के मंत्री पीयूष गोयल ने इस पर सफाई और एक खाका जरूर पेश किया, लेकिन उसके बाद भी विपक्ष यही मांग कर रहा है कि दोनों सदनों में इसको लेकर जवाब रखा जाए। और इसी पर तमाम नेताओं का क्या कुछ कहना, वो रिएक्शन आपको सुनवाते हैं।
देखिए, दो बातें। पहले तो हम तो शुरुआत से ही कहा था कि इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में कुछ दाल में कुछ काला है, क्योंकि हमें किसी को भी नहीं पता कि किसका पैसा है, कहाँ से पैसे आए हैं, कौन दे रहा है, किसको दे रहा है। सिर्फ जिनको मिला उनकी खुशी, बस यही हालत है इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के। लेकिन इस बार जो नई बात उठी है, ये जो बड़ी सीरियस मामला है, क्योंकि ये गंभीर विषय जो हम देखा है, एक जर्नलिस्ट ने तो पता कर लिया आरटीआई की वजह से कि जिस इलेक्ट्रल बॉन्ड पॉलिसी loksabha चुनाव के लिए पार्लियामेंट को इन्फॉर्म किया हुआ था और जिस नोटिफिकेशन के अनुसार ये सिर्फ loksabha चुनाव में होना चाहिए, इसको विधानसभा इलेक्शंस, स्टेट असेंबली इलेक्शंस में एक्सटेंड कर दिया। और जब ये लोग प्रपोज किया कि एक्सटेंशन हो जाए, तो उस वक्त जो जवाब दिया था, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के ऑफिसर था, वो फाइल पे लिखा कि ये नहीं चलेगा क्योंकि नोटिफिकेशन सिर्फ loksabha के लिए है। तो उस वक्त ऑर्डर आया, हुक्म मतलब ऊपर से आया कि प्रधानमंत्री के ऑफिस से मांग रहा है, बदल लो आपकी इरादा, आपकी एडवाइस। तो इसलिए उनकी राय बदल के फाइल पे दोबारा लिखे कि ठीक है, एक्सेप्शन करके नोटिफिकेशन निकालेंगे। ये तो भ्रष्टाचार से इससे ज्यादा क्या सबूत चाहिए आपको?
देखो, Congress पार्टी कभी भी जो चुनावी प्रक्रिया है उसमें ट्रांसपेरेंसी के पक्ष में रही नहीं है। आपको याद होगा कि यही Congress पार्टी है जो ईवीएम पे सवाल करती है, यही Congress पार्टी है जो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पे सवाल करती है।
और सवाल ये पैदा होता है कि आप काले धन को कितनी दिन तक सफ़ेद करते रहेंगे? इसलिए सारी चीज़ें दूध का दूध पानी का पानी है, इसमें सब कुछ साफ है कि किसको कितना मिला और किसको प्रॉपर और लीगल तरीके से मिला। तो ये तो अच्छी बात है ना। अभी तो चुनाव के दृष्टि से चुनाव की व्यवस्था में और बड़े सुधारों की ज़रूरत है, इस बात को सबको समझना चाहिए। चुनाव जो है वो आज से सत्तर साल पहले या साठ साल पहले वाला नहीं रह गया है। इसलिए ये बहुत बहुत पॉजिटिव सुधार सुधार है और बहुत ही अच्छा सुधार है और देश में ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए, चुनावी प्रक्रिया को और पारदर्शी करने के लिए एक मजबूत कदम है। इसको जो भी विरोध करना चाहे करे, उसकी मर्जी है।
काले धन की समाप्ति के लिए चुनाव आयोग ने चुनाव सुधारों की प्रक्रिया को दुरुस्त करने के लिए इलेक्ट्रल बॉन्ड का चलन प्रारंभ किया था। हम इसके समर्थक।